हो वा, डोगी मजे ले रहा है, यह देखो, दिख रहा होगा, पानी के आवाज भी आपको आरी होगी, भाई, गाउं का बस्टोप पर भी, करने एलवीश याददव का सिस्टम, एलवीश यादव, सिस्टम, समस्त ग्राम वस जास अवाज, गुड इवनिंग फ्रेंड्स, तो कैसे आप सब, आई होप, आप सब अच्छे होंगे, दोस्तों, ले लद्दाख 2023 सीरीज के जितने भी वीडियो थे, वो सारे आचुके हैं, जो आई होप, आपको वीडियो देखने में मजाया होगा, अच्छे लगे होंगे आपको वीडिय एक dedicated वीडियो ओर बना रहा गया, उसका कि total कितना expense हुआ, गाड़ी ने कितना किलोमेतर निकाला, कहां कहां पर हम रुके, कितना, कितने रुपै में हमें hotel मेला, कितना खाने का खर्च हुआ, याने कि series का total हमारा कितना खर्चा, कितना budget बेठा, ये पीछ अपनी भाईक खड रस्ते में अच्छा पानी आया हुआ है दो अन नदी में देखो मैं बैक कैमरे से दिखाता हूं एक बार यह देखो वा डोगी मजे ले रहा है यह देखो निकल गया अब तो काफी अच्छा अच्छे बाव के साथ पानी आया हुआ इसमें आप इसी बाव से अगर चलता रहा है तो एक यह दो दिन में रेवाडी रोड जो है वहां तक पानी पहुंच जाएगा उस साइड से दिखाता हूं साइड से आपको अच्छा अंदाजा होगा कितना पानी आया हुए यह देखो देख रहा होगा पानी की आवाज भी आपको आ रही होगी और अपी अच्छे बाव के साथ पानी आया हुआ यह कंप्लेटी ना कम पानी आता है तब यहां पर चार पाईप लगे हुए इसके निचे जिस पूल के निचे जिसके उपर मैं अभी दिखा रहा हूं आपको इस के निचे चार पाइप लगे हुए तो कब वा उसे पाणी आता है तो एक या दो में से ही पाणी गुजड़ता है और इस साइड वाड़ा लगबग मिट्टी से कवर हो गया था लेकिन अब अच्छा पाणी आया हुआ है तो चारों में से पाणी निकल रहा है इसमें अच्छी बात है यह ना किसानों के लिए एक वर्दान इसाबित हो रही है यह हमारे एरिया में ना काफी टुवेल बंद हो चुके थे जिसमें एक मेरा भी सामिल था और इस दो आन नदी में पाणी आने के बाद वह सारे टुवेल दोवारा से चलू हो गए है और अच्छा व वह अपनी बाइक खड़ी है तो चलते हैं आगे आज सोच रहा था कि एक बार एर सलून वाले के पास जाएं और थोड़ा जिना सफेद हो गए हैं बार जादा तो इनको थोड़ा ट्रिम करवा लेते हैं इस साइड से आपको अंदाजा सही होगा यह एक हां अंड्रिल ले गए इसमें दिखतो रहा था कि पाणिया जा रहा है उसमें लेकिन आ नहीं रहा है इससे चार नंबर जो है नहीं उस साइड से तो दिख रहा है कि आ रहा है लेकिन इमिट्टी भरी हुई है इसमें और वह बाकी तिनों काफी अच्छे तरीके से चल रहे है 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 तो सही खुला एक मिनट यह देखो दिखतो रहा है उसके अंदर से अब ही चलते हैं एक बार गाउं के बस टॉप पर और देखते हैं हाँ पर अगर हदीस के पास टाइम हुआ तो सेव करवाएंगे क्यों काफी दिन हो गए है और बाकी चलता हूं तो भाई गाउं का बस टॉप पर भी करनेल विस याद्दव का सिस्टम गाउं के यूवास आथियोंने ना यहां पर वह लगा जिए बैनर और आज तो वोटिंगी मेरा इसांज लास्ट होगी तो लिया जो विजयत्ता होगा वह आज बाड़ा एप्छोट में तो पतोसल जाएगो और मेरे शाल से लाइव चली रहे होगो और यहां पर आये थे भाई रिष्क ने तो करेंगो तो टाइम देखो तो काफी काफी दिन में होना काफी मेरा इसांब से पिछली बार आया जब यह गाम वाल वह भी ना लग रहे तो उपर वालोगी तो बता रहे है ना पर परांज आए कि दिखाऊंगा उपर तो लगा भाई गाउं का भूजल का निच्च लगा दिया यह वोट फॉर एल्वीच याद्व सिस्टम स्मस्त ग्राम वसिजास्टावाज वाकी चलते हैं रिष के पास तो फाइनली भाई नमबर तो दे दिया अब दे को टाइम कितनो और लगाओ है तसमा के करूँ भाया मिना दिख नहीं देख पिजामत अठवा आग में जोगें चलो यह बिफॉर है आफ्टर का देख लेना कैसा होगा प्राने चलो पुरा से सही दिखागो वह कने आज्योंगों नहीं ना ना सही है वर्स तो भाई गर पहुंच चुका हूँ और जिस सेलून पर में गया था रिसके पास उसको बिटी अरानी उर्ख ही है तो कल उसकी चठी का प्रोग्राम करखा था उसने तो कल तो मैं वहां पर जा नहीं पाया तो इसलिए आज उसके पास गया था उसको मुबार्ख बाद देने की वो भी एक बिटी अरानी के फादर बन चुके है और गए थे तो वहां पर सेव अगेला भी करवा ली तो दोस्तों कल है 15 अगस्त 2023 भारत का सवत तंतरता दिवस सतेतरवा 77th Independence Day है तो आप सभी को उसकी मुबार्ख बाद और कल अगर दवजा रोहन कहीं किसी प्रोग्राम में जाने का मोका मिला तो कल जरूर जाओंगा और आपको भी दिखाओंगा और हाँ अगली वीडियो आएगी ले लद्दाक सीरीज के टोटल एक्सपेंस की तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले और लाइक जरूर करें अपने दोस्तों के साथ सेर करें और बताएं मुझे जो मैं कंटेंट बना रहा हूं आप लोगों के लिए तो उसके अं अपते में दो या एक दो वीडियो कम से कम हपते में आपके लिए डालूं अभी ज्यादा कुछ कंटेंट तो होगा नहीं मेरे पास वही डेली रूटीन है मेरा तो बाकी चैनल को लाइक सेर सब्सक्राइब जरूर कर ले मिलते हैं ऐसे किसी अन्ने वीडियो में तब तक के लिए बाइ और हां 15 अगस्त इंडिपेंडेंस दे की हार्दिक सुभ कामनाओं के साथ बाइ